जय हिंद, स्वागत है आपका इस YouTube channel Learn Till Life में। इस सेशन में हम Daily Current Affairs का Quiz करते हैं। अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं like UPSC, SSC, NDA, AIRFORCE, navy, coast guard, तो ये सेशन आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी, क्योंकि इस सेशन में Daily Current Affairs का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करते हैं, फिर उसके आंसर को अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं। तो चलिए सेशन शुरू करते हैं। सबसे पहले आपके सामने क्वेश्चन है, which year did Mother Teresa win the Nobel peace prize? मतलब मदर टेरेसा को किस साल में शांति के लिए नोबेल प्राइज दिया गया था? तो ऑप्शन है 1999, ऑप्शन बी है 1983, ऑप्शन सी है 1981 और ऑप्शन डी है 1979। तो बात करते हैं इसके करेक्ट आंसर को। तो नोबेल प्राइज शांति के क्षेत्र में उन्नीस सौ उनासी में दिया गया था मदर टेरेसा को। So D is the correct answer. Next question है, what is the estimate GDP growth rate of the Indian economic as per the World Bank in the fiscal year 2021 to 2022? मतलब पूछा जा रहा है कि वर्ल्ड बैंक के हिसाब से इंडियन इकोनॉमिक का जीडीपी में कितना ग्रोथ रेट है, एस्टिमेट ग्रोथ रेट, तो ये बताना है। ऑप्शन है 7.2%, ऑप्शन बी है 8.3%, ऑप्शन सी है 7.5% और ऑप्शन डी है 9.1%। तो बात करते हैं इसके करेक्ट आंसर का। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 8.3%, ठीक है। तो the World Bank has estimate India real gross domestic product, GDP का फुल फॉर्म क्या होता है? ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ठीक है। In the current fiscal year 2021 to 2022 to grow by 8.3% in the latest economic update for South Asia, ठीक है। So B is the correct answer. Next question आपके सामने है, what is the theme of World Egg Day 2021? World Egg Day celebrate किया गया था 2021 में, तो उसका थीम क्या था? तो ऑप्शन है egg for all nature's perfect package, option B है egg for everyone nature's perfect package, option C है egg for health nature perfect package और ऑप्शन डी है नॉन। तो बात करते हैं इसके करेक्ट आंसर का। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा the theme 2021 for World Egg Day is egg for all nature's perfect package, ठीक है, egg for all nature perfect package, तो ये ऑप्शन ए है। So option A is the correct answer. Next question आपके सामने है, the Reserve Bank of India has retained real GDP growth at how much for financial year 2021 to 2022? अब रिजर्व बैंक ने कितना किया था, रियल रिजर्व बैंक द्वारा पूछा जा रहा है, ऑफ इंडिया हैज रिटेन्ड, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कितना रिटर्न किया था रियल जीडीपी ग्रोथ, ठीक है, फिस्कल ईयर कितना 2021 से 2022 में। तो बात करते हैं इसके करेक्ट आंसर का। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 9.5%, कितना हो जाएगा? सी, 9.5%, ठीक है। The RBI monetary policy committee has retained the real GDP growth projection at 9.5% in 2021-2022।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, the RBI the RBI has retained policy repo rate at how much percent. जो आरबीआई है वो मतलब रिटर्न पॉलिसी का रेपो रेट कितने परसेंट पे रखा है, ठीक है। तो ऑप्शन ए three point three percent five percent, option B है four point two five percent, option C है फोर पॉइंट फाइव परसेंट और ऑप्शन डी है फोर पॉइंट जीरो परसेंट। तो बात करते हैं इसके करेक्ट आंसर का। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा the RBI monetary policy committee has decided to keep policy repo rate unchange at four percent. मतलब फोर परसेंट पे वो क्या करेगी, अनचेंज रखेगी। तो option D is the correct answer. Next question आपके सामने है, in 2021 world investor week has been organised, which organisation organise the annual event. बोला जा रहा है कि 2021 में क्या किया गया था, वर्ल्ड इन्वेस्टर वीक को ऑर्गेनाइज किया गया था। तो ये किस ऑर्गेनाइजेशन द्वारा, किस संस्था द्वारा इसको एज ए एनुअल इवेंट इसको ऑर्गेनाइज किया गया था। तो ऑप्शन ए है international organisation of security commission, option B है organisation of economic cooperation and development, option C है फाइनेंशियल स्टेबिलिटी बोर्ड और ऑप्शन डी है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। तो बात करते हैं इसके करेक्ट आंसर का। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा international organisation of secretary commission, ठीक है। International organisation of security commission द्वारा क्या किया गया था, वर्ल्ड इन्वेस्टर वीक ऑर्गेनाइज किया गया था, ठीक है। So A is the correct answer. Next question आपके सामने है, who has won the Nobel prize Nobel peace prize 2021। जो 2021 में नोबेल के प्राइज जो पीस के लिए दिया गया है वो किसके किसे दिया गया, मतलब किसने ये जीता। तो ऑप्शन है Benjamin List and David Macmillan, option B है Abdul Razzaq Gurnah, option C है मारिया रेस, रेसा एंड दिमित्री मुरातो और ऑप्शन डी है सियुकुरो मनाबे एंड क्लाउस हेसलमैन। तो बात करते हैं इसके करेक्ट आंसर का। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, मा, मारिया रेसा एंड दिमित्री मुरातोव, ठीक है। इन्होंने क्या किया है, दो हज़ार इक्कीस का शांति के लिए नोबेल प्राइज जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, PL Haranath has been appointed as a chairman of which of this major ports. पूछा जा रहा है कि जो मतलब पीएल हरनाथ हैं इनको क्या किया गया है, एज ए चेयरमैन नियुक्त किया गया है। तो पूछा जा रहा है कि किस मेजर पोर्ट का चेयरमैन इनको नियुक्त किया गया है। तो ऑप्शन ए है Shyam Prasad Mukherjee port trust, option B है Deendayal port trust, option C है पारादीप पोर्ट ट्रस्ट और ऑप्शन डी है जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट। तो बात करते हैं इसके करेक्ट आंसर का। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी। जो ये पीएल हरनाथ है इनको क्या किया गया है, पारादीप पोर्ट ट्रस्ट का चेयरमैन नियुक्त किया गया है। So C is the correct answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, who is the author of the book title Economist Gandhi, the roots and the relevance of the political economic of the Mahatma. Option है ऑप्शन ए है जयतीर्थ राव, ऑप्शन बी है आशीष धवन, ऑप्शन सी है दीप कलरा और ऑप्शन डी है संजीव बिखचंदनी। तो बात करते हैं इसके करेक्ट आंसर का। तो जयतीर्थ राव हैं, उन्होंने ये किताब लिखा है, ठीक है। कौन सा बुक है ये? बुक का नाम है econo economist Gandhi, the roots and the relevance of the political economic of the Mahatma. So A is the correct answer. Next question आपके सामने है, which Indian state has receive the GI tag for Palghar's Vada Kolam rice. ठीक है, पालघर वाडा कोलाम राइस के लिए किस स्टेट को जीआई टैग मिला है? तो ऑप्शन है वेस्ट बंगाल, ऑप्शन बी है गुजरात, ऑप्शन सी है उत्तर उत्तर प्रदेश और ऑप्शन डी है महाराष्ट्र। तो बात करते हैं इसके करेक्ट आंसर का। तो देखिए जो महाराष्ट्र है उसे क्या किया गया है, पालघर वाडा कोलाम राइस के लिए जीआई टैग मिला है। So D is the correct answer. Next question आपके सामने है, which of the following country has unveiled the logos soccers 2024 European championship. मतलब किस कंट्री ने logos for soccers 2024 European championship, मतलब यूरोपियन चैंपियनशिप फुटबॉल 2024 का लोगो किसने अनवील किया है, किस देश ने? तो ऑप्शन ए है अर्जेंटीना, ऑप्शन बी है फ्रांस, ऑप्शन सी है जर्मनी और ऑप्शन डी है इटली। तो बात करते हैं इसके करेक्ट आंसर का। तो जो जर्मी जर्मनी है उसने अनवेल किया है क्या है logo. So C is the correct answer. Next question आपके सामने है, world investor week is being celebrated from which date in 2021। पीछे भी इस पे हम लोग क्वेश्चन किए थे कि किस ऑर्गेनाइजेशन ने ये ऑर्गेनाइज किया था। अब बात करते हैं कि ये मतलब 2021 में कौन सा वीक सेलिब्रेट किया जाता है, मतलब उसका डेट कब से कब है। तो ऑप्शन ए है October 4 to 10 2021, October 5 to eleven 2021 और ऑप्शन सी है अक्टूबर 6 टू 12 2021 और अक्टूबर 7 टू 13 2021। तो बात करते हैं इसके करेक्ट आंसर का। तो जो अक्टूबर 4 से 10 तक है ऑप्शन ए वाला, ये करेक्ट हो जाएगा। इसी वीक मतलब इसी वीक को क्या मनाया गया as a world investor week, ठीक है। So A is the correct answer. Next question आपके सामने है, which company has launch the post pay solution based on the buy now pay later BNPL platform. मतलब पूछा जा रहा है कि किस कंपनी ने पोस्ट पे सॉल्यूशन बेस्ड एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है, ठीक है, जिसका नाम है बाय नाउ पे लेटर, मतलब अभी खरीदिए और उसको पे बाद में कीजिएगा, ठीक है। तो एक ऐसा प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया है। तो कंपनी का नाम आपके सामने है ऑप्शन में Bharat Pay, option B PhonePe, option C Paytm और ऑप्शन डी है व्हाट्सअप। तो बात करते हैं इसके करेक्ट आंसर का। तो जो भारत पे है उसने लॉन्च किया है ये buy now pay later. So A is the correct answer.
देखिए जो फिनटेक कंपनी भारत है launch post pay a new solution to provide credit to customer on the buy now pay later platform, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, which edition of air force day is being celebrated in 2021। जो हाल ही में 8 अक्टूबर को AIRFORCE डे मनाया गया, वो पूछा जा रहा है कि उसका कौन सा एडिशन मनाया गया। तो ऑप्शन ए है एटी नाइन्थ, ऑप्शन बी है 72, ऑप्शन सी है 65 और ऑप्शन डी है नाइन्टी फर्स्ट। तो बात करते हैं इसके करेक्ट आंसर का। तो जो AIRFORCE डे 2021 है उसको eighty ninth eighty ninth edition celebrate किया गया, ठीक है। So A is the correct answer. Next question आपके सामने, prime minister decided 35 PSA oxygen plants to the nation, this plants have been developed under which fund. मतलब जो हमारे प्रधानमंत्री हैं उन्होंने क्या किया है, निश्चय किया है, decided 35 PSA oxygen plant to the nation, मतलब देश के लिए 35 ऑक्सीजन प्लांट के लिए। तो ये जो this plants have been developed, तो इस प्लांट को डेवलप किया जाएगा उस मतलब किस फंड के तहत किया जाएगा। तो ऑप्शन है India infrastructure development fund IIPDF, और ऑप्शन बी है PM care fund, option C है prime minister national relief fund और ऑप्शन डी है नॉन ऑफ द अबव। तो मतलब किस फंड के तहत जो प्रधान प्रधानमंत्री हैं उन्होंने डिसाइड किया है कि ऑक्सीजन प्लांट को इंडिया में लाने के लिए। तो बात करते हैं इसके करेक्ट आंसर का। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, पीएम केयर केयर फंड्स, ठीक है। जो पीएम केयर फंड्स है उसमें बहुत लोग क्या करते हैं, पैसा डोनेट करते हैं और उसी पैसे के हेल्प से जो प्राइम मिनिस्टर है वो क्या करेंगे, 35 ऑक्सीजन प्लांट को देश में लगाएंगे, ठीक है, मतलब लगाने के लिए डिसाइड किया है। So B is the correct answer. Next question आपके सामने, Mitra scheme announce in budget 2021-2022 is associated with which sector. जो मित्रा स्कीम है इसे अनाउंस किया गया था बजट 2021 और 22 के लिए, तो इसे ये किस सेक्टर से जुड़ा हुआ है। तो ऑप्शन ए है डिफेंस, ऑप्शन बी है मेडिसिन, ऑप्शन सी है ऑटोमोबाइल्स और ऑप्शन डी है टेक्सटाइल। तो बात करते हैं इसके करेक्ट आंसर का। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, टेक्सटाइल। जो मित्रा स्कीम है वो किससे जुड़ा हुआ था, टेक्सटाइल से, ठीक है। The PM mega integrated textile region and appeal, ठीक है, has announced in the union budget 2021 for growth of the textile sector and place India as a global leader in textile. मतलब जो टेक्सटाइल है इसको ग्लोबल लेवल पे ऊपर रखने के लिए ये अनाउंस किया गया था मित्रा स्कीम, ठीक है। So D is the correct answer. Next question आपके सामने है, who has top the Forbes India rich list 2021 for the fourteenth consecutive year. पूछा जा रहा है कि मतलब लगातार चौदहवा बार फोर्बिस इंडिया रिच लिस्ट 2021 में कौन टॉप किया है? तो ऑप्शन है क्रिस पूनावाला, ऑप्शन बी है मुकेश अंबानी, ऑप्शन सी है गौतम अडानी और ऑप्शन डी है लक्ष्मी मित्तल। तो बात करते हैं इसके करेक्ट आंसर का। तो जो मुकेश अंबानी है ये क्या किए हैं, लगातार चौदह बार जो फोर्बिस इंडिया रिच लिस्ट है उसमें टॉप किए हैं, ठीक है। So B is the correct answer. Next question आपके सामने है, which bank has become the first scheduled private sector bank to receive approval from government of India for the collection of direct and indirect tax. मतलब डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्स के कलेक्शन के लिए, उसको मतलब कलेक्ट करने के लिए किस बैंक को डायरेक्ट अप्रूवल मिल गया है, अ, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, और वो क्या है, first schedule private sector bank. तो इसका ऑप्शन आपके सामने है, ऑप्शन ए है इंडस इंड बैंक, ऑप्शन बी है कोटक महिंद्रा बैंक, ऑप्शन सी है बंधन बैंक और ऑप्शन डी है फेडरल बैंक। तो आइए बात करते हैं इसके करेक्ट आंसर का। जो तो जो कोटक महिंद्रा बैंक है उसे क्या किया है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अप्रूवल दे दिया है, collection of direct and indirect taxes के लिए, ठीक है। So B is the correct answer. Next question आपके सामने है, Swamitva scheme is implemented by which union ministry. जो स्वामित्व स्कीम है ये किसके द्वारा, मतलब किस यूनियन मिनिस्टर द्वारा इम्प्लीमेंट किया जाएगा? तो ऑप्शन है ministry of agriculture, option B है ministry of housing and urban affairs, option C है मिनिस्ट्री ऑफ पंचायत राज और ऑप्शन डी है मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट। तो बात करते हैं इसके करेक्ट आंसर का। इसके करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, option C ministry of Panchayat Raj, ठीक है। मतलब ये किसके अंडर आता है स्वामित्व स्कीम, तो मिनिस्ट्री ऑफ पंचायत राज के under. So C is the correct answer. Next question आपके सामने है, which country has invited the Taliban for international talk on Afghanistan. मतलब international talk on on Afghanistan पे बात करने के लिए किस देश ने, अ, तालिबान को इनवाइट किया है, नियं-, निमंत्रित किया है? तो ऑप्शन ए है यूएस, ऑप्शन बी है रसिया, ऑप्शन सी है पाकिस्तान और ऑप्शन डी है चाइना। तो बात करते हैं इसके करेक्ट आंसर का। तो जो रसिया है उसने क्या किया है, तालिबान को इनवाइट किया है for international talk on Afghanistan. So B is the correct answer. तो आज का सेशन यहीं पे समाप्त हुआ। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं फिर अगले सेशन में। जय हिंद।